Sahel क्षेत्र, जिसका मतलब होता है तट या किनारा, यह Africa का एक इम्पोर्टेंट भौगोलिक क्षेत्र है जो उत्तर में शुष्क सहारा और दक्षिण में नम sudanian savanna के बीच स्थित है। Sahel क्षेत्र एक गर्म अर्ध शुष्क जलवायु वाला क्षेत्र है और उत्तर Africa की सबसे दक्षिणी अक्षांशों में Atlantic महासागर से लेकर लाल सागर तक फैला हुआ है। विशेषकर पश्चिमी Sahel में यहाँ के लोग अक्सर भोजन और पानी की कमी से जूझते रहते हैं। इसका कारण है यहाँ की अर्ध शुष्क जलवायु और सरकारी भ्रष्टाचार। इस क्षेत्र में उच्च जन्म दर भी एक बड़ा कारण है, जिससे जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है और संसाधनों की कमी हो रही है। हाल के वर्षों में Sahel के कई देशों में तख्ता पलट, विद्रोह, आतंकवाद और विदेशी हस्तक्षेप की घटनाएं बढ़ी हैं। ये घटनाएं Sahel क्षेत्र की स्थिरता और सुरक्षा के लिए बड़ी चुनौतियां प्रस्तुत करती हैं। बरसात के मौसम में Sahel की savanna हरियाली से भर जाती है। यहाँ की प्रमुख वृक्ष प्रजाति है acacia, जो सूखा सहन करने में बहुत सक्षम है। Sahel की जीव जंतुओं में पहले बड़े बड़े चरने वाले जानवर होते थे, लेकिन अब इनकी संख्या बहुत कम हो गई है। Sahel की भूगोल मुख्यतः समतल है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऊंचे पहाड़ और पठार भी मिलते हैं, जैसे Marrah mountains, Air mountains, Ennedi plateau. Sahel क्षेत्र का जलवायु उष्णकटिबंधीय अर्ध शुष्क है। यहाँ के मौसम साल भर गर्म, धूपदार, सूखा और कुछ हद तक हवादार रहता है। यह क्षेत्र वार्षिक रूप से बहुत कम बारिश प्राप्त करता है, जिसमें एक लंबा शुष्क मौसम और एक छोटा बरसाती मौसम शामिल है। Sahel क्षेत्र में बारिश का पैटर्न बहुत असामान्य है और मौसम से मौसम में काफ़ी भिन्न हो सकता है। यहाँ के किसान और पशुपालक इस अनियमितता के साथ जीना सीखते हैं और अपने जीवन को इसी के अनुसार ढालते हैं। तो दोस्तों, यह था Sahel क्षेत्र का एक छोटा सा परिचय।